नमस्कार दोस्तों, एक बड़ी न्यूज़ निकल कर ये आ रही है कि भाई बीपीएससी के जो शिक्षकों के पदों को जो वेतनमान था ना, उनको मंजूरी प्रदान कर दी गई। देखिए, क्या अगर आपका बीपीएससी में सिलेक्शन होता है तो भाई क्या वेतन आपको मिलेगा, प्राथमिक वाले को, माध्यमिक वाले को या उच्च प्राथमिक वाले को, इसके बारे में हम समझते हैं। देखिए, शिक्षक के जो पद निकाले गए थे एक लाख अठहत्तर हजार छब्बीस पद निकाले गए थे। वेतन जो बताया जा रहा है कि चालीस हजार से इक्यावन हजार तक का वेतन इन लोगों को दिया जाएगा जो लोग इसमें सिलेक्ट होते हैं। चलिए जानते हैं पूरी जानकारी और इसके पश्चात अगर हम लोग देखेंगे कि भाई किस तरीके से ये वेतन को लागू कर रहे हैं। देखिए, कैबिनेट का क्या फैसला आया इसके बारे में नजर डालते हैं। देखिए, पटना पटना हिंदुस्तान ब्यूरो, राज्य सरकार ने नई नियमावली के तहत बहल बहाल करने वाले शिक्षकों में वेतनमान तय कर दिए हैं। साथ ही नए एक लाख अठहत्तर हजार छब्बीस पदों का सृजन भी किया गया है। इस नए पदों पे नियुक्ति के लिए बिहार लोक सेवा आयोग के माध्यम से किया जा रहा है। अब मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में मंगलवार को हुई एक राज्य की कैबिनेट बैठक में ये स्वीकृति दे दी गई है कि कुल 18 प्रस्ताव को कैबिनेट में मंजूरी दी गई है। अब देखिए क्या होता है, बैठक के बाद कैबिनेट में एक मुख्य सचिव डॉक्टर एस सिद्धार्थ ने इसकी जानकारी दी। सबसे अधिक जो है प्राथमिक में कक्षा एक से पांच तक पद थे जो पिचासी हजार चार सौ सतहत्तर पद हैं, और माध्यमिक में अगर हम बात करते हैं सिक्स टू एट के लिए तो ये सत्रह सौ पैंतालीस पद है। नौ से दस की बात करते हैं तैंतीस हजार एक सौ छियासी पद है। उच्चतर माध्यमिक की हम बात करते हैं ग्यारह से बारह की, के पढ़ाने के लिए तो संतावन हजार छह सौ अठारह पद है। अब देखिए, इसमें टोटल जो पद आपको देखने को मिल रहे हैं वो one lakh seventy eight thousand twenty six पद आपको यहाँ पर दिए गए हैं, और इसमें ये भी बात की गई है कि इसके वेतन किस तरीके से निर्धारित किए गए हैं। देखिए, यहाँ पे अगर हम प्राथमिक के वेतन के बारे में बात करें तो देखिए प्राथमिक का जो वेतन होगा इक्कीस हजार दो सौ नब्बे नियोजित का था और नया वेतन होगा पच्चीस हजार, है ना। इसमें डीए मिल जाता है दस हजार पाँच सौ और इसके बाद ये सारा कुछ मिलके ये वेतन जो जाएगा आपका नए जो शिक्षक बनेंगे उनको चालीस हजार छह सौ तीस का वेतन मिलेगा। इसी तरीके से मध्य के बारे में बात करेंगे तो लगभग मिला जुला कर पैंतालीस हजार एक सौ तीस का वेतन है। माध्यमिक वालों के बारे में बात करेंगे तो forty nine thousand six hundred thirty rupees के आसपास देखने को मिल रहा है। उच्च माध्यमिक वेतनों के बारे में बात करेंगे तो fifty one thousand one hundred thirty के आसपास देखने को मिल रहा है। तो देखिए, ये जो वेतनमान है ये हो चुका है डिक्लेयर्ड। आपको ये कैसा लगा वेतनमान, क्या आप इससे सेटिस्फाइड है या नहीं है, कमेंट बॉक्स में आप जरूर लिख कर जाइएगा कि सरकार को और भी इससे बेहतर करना चाहिए या पेंशन देना चाहिए नहीं देना चाहिए, इसके बारे में आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में आप लिखिएगा। देखिए, साथ ही साथ हम लोग दूसरी एक बड़ी न्यूज़ को कवर करेंगे यहाँ पर, और वो न्यूज़ क्या है कि देखिए यहाँ पर अक्टूबर के माह में जल्दी बहाली हो सकती है। देखिए यहाँ पे मुख्यमंत्री ने एक मंथन किया हुआ है और विभाग की तैयारी भी चालू हो गई है। ये कहते हैं कि शिक्षक ने एक और बड़ी बहाली जल्दी अक्टूबर से नवंबर माह में आयोग का विज्ञापन यहाँ पे जारी किया जाएगा। देखिए यहाँ पे आपको नीतीश कुमार जी दिखाई दे रहे हैं, और अगर आप देखते हैं तो यहाँ एक बात ये कही जा रही है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने सरकारी स्कूलों में शिक्षकों की कमी को पूरा करने के लिए आने वाले समय में होने वाली भर्तियों को शिक्षा विभाग को तैयार करने करने को कहा है। माना जा रहा है कि अक्टूबर या नवंबर में नई बहाली का विज्ञापन जारी हो सकता है। ये बड़ी एक न्यूज़ निकल कर आ रही है। अगर जो बच्चा निराश है कि भाई उसकी अभी तक सिलेक्शन नहीं हो पाया है तो शिक्षकों को एक बड़ी बहाली अक्टूबर से नवंबर माह में फिर से देखने को मिल सकती है, ऐसा ये विज्ञापन बता रहा है। अब ये कितना सही होगा ये तो समय बताएगा। तो प्यारे मित्रों, आपको कैसी लगी न्यूज़? अगर अच्छी लगी हो तो शेयर करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और आपका कोई डाउट है तो भी कमेंट बॉक्स में लिख कर जाएगा, मैं आपके कमेंट में आंसर देने का पूरा प्रयास करूंगा। जुड़ने के लिए धन्यवाद। Thank you so much.